गुड मॉर्निंग गाइस, बात करेंगे adani total gas की। उससे पहले थोड़े से एक दो क्वेश्चंस थे हमारे यूजर्स के, तो उनको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। एक क्वेश्चन था कि भाई adani जो ग्रुप का जो फैसला है, काफ़ी पुराने यूजर हैं हमारे, सब्सक्राइबर हैं, तो कि कब फैसला आना है, आपने कहा था तीन, तो तीन महीने के बाद उन्होंने कहा था सेबी से कि भाई आप अपनी जाँच वगैरह करके बता सकते हैं, लेकिन अभी तक उसकी कोई ऐसी डेट फिक्स हुई नहीं है, तो उसके बारे में मैं अभी ज़्यादा कुछ बता नहीं पाऊँगा। अगर कोई डेट आएगी तो ज़रूर डिस्कस कर लेंगे। दूसरा एक था ग्रीव्स कॉटन पे, तो ग्रीव्स कॉटन देखो एज ए शॉर्ट टर्म के लिए तो मुझे पसंद है, बस आपने थोड़ा सा महंगा 170 के आसपास ले लिया है, आ, कोई नहीं होल्ड रखें। बाकी ईवी में ठीक ठाक है, बट अगेन लॉन्ग टर्म के लिए पिक नहीं करूंगा मैं। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप जाना चाहते हो तो भाई अभी आप देखोगे तो ओला, ओला का मे बी शायद आने वाला है आईपीओ, तो वहाँ पे आप पिक कर सकते हैं। ग्रीव्स कॉटन थोड़े से ये बनाते हैं, इंजन बनाते हैं, डीजल इंजन और छोटे वाले, और बाकी इनकी एक कंपनी है एम्पियर, जिसकी गाड़ियाँ आती हैं, ये भी आपने देखा भी होगा, एम्पियर की आती हैं, ठीक है, तो <clears throat> वो है इनका काम। तो मुझे लग रहा है अभी ओला नम, ओला ने काफ़ी ज़्यादा मार्केट शेयर ग्रैब कर लिया है ईवी सेगमेंट में, तो उसके साथ जाना सही रहेगा। और अगेन अगर है तो होल्ड कर लेना, और जब भी अगर प्रॉफिट में आओ तो आप निकल सकते हैं, ठीक है। तो ये तो व्यू हो गए कुछ जो आपके क्वेश्चन थे उन पे। थोड़ा सा बात कर लेते हैं adani total gas की। तो भाई मुझे तो भाई काफ़ी होप है कि adani total gas में मुझे लगता है आने वाले टाइम में अच्छा कर सकता है। ये काउंटर भागा हुआ बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल अभी भी बिल्कुल उसी रेंज के आसपास में है जहाँ पे आप पिक कर सकते हैं। यहाँ पर एक आप देख सकते हो adani total gas unit signs M O U with M G motor to strengthen E V ecosystem. इससे पहले आप देखोगे बात करी थी पूरे देश में चार्जिंग स्टेशन लगाने की काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में। इसके अलावा आप देखोगे उबेर वालों से भी कुछ टाई अप हुए थे, तो काफ़ी लॉन्ग टर्म में आप देखोगे तो adani total gas का एक काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर सा बनना है जिसमें काफ़ी बेनिफिट्स होंगे आने वाले टाइम में। तो मुझे आने वाले टाइम के लिए काफ़ी अच्छा लगता है। अभी स्टॉक काफ़ी नीचे है, मतलब अपने फिफ्टी टू वीक हाई चाहे आप देखोगे ऑल टाइम हाई से भी काफ़ी नीचे है। मुझे लगता है काफ़ी एक पोटेंशियल है काउंटर में, वो आपकी मर्जी है, आप पिक करते हैं नहीं करते हैं। तो थोड़ा सा बात कर लेते हैं चार्ट पे। अगेन देखोगे हिंडनबर्ग के टाइम से ही स्टॉक गया था 600 के आसपास, उसके बाद से ज़्यादा कुछ देखने को मिला नहीं है। 1200 गया, उसके बाद अभी 900 के आसपास चल रहा है। तो मुझे लगता है भाई एक तेज़ी ड्यू है, चाहे वो इलेक्शन के बाद आए, चाहे भाई जब सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन आए तब आए। मुझे लगता है 2000 का जो लेवल है वो इस साल के अंदर तो जा सकता है ये, बाकी उससे पहले भी जा सकता है, ऐसे मेरे व्यू हैं। और मैं होपफुली मतलब बहुत ज़्यादा ऐसा मुझे, मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं है बिल्कुल निगेटिव सोचूं, मैं बहुत ही पॉजिटिव हूँ। और मुझे जो लग दिखता है, जो मेरे व्यू होते हैं बिल्कुल जो वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। बाकी यही मेरे व्यू हैं अभी के लिए, बाकी लॉन्ग टर्म के लिए। बाकी शॉर्ट टर्म में एक दो दिन में ऐसे ऊपर नीचे न्यूज़ की वजह से हो सकता है आज भाग जाए, फिर हो सकता है गिर जाए, but as a long term मेरे व्यू काफ़ी अच्छे हैं इस पर और कर सकते हैं पिक, वो आपकी मर्जी है। और पैसा आपका फाइनेंशियल पूछ सकते हैं, अपना व्यू बना सकते हो। सुनी सबकी करनी अपने चैनल में चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो कर देना। जय हिंद दोस्तों।